A very good evening and welcome to EWAS. आप सभी प्यारे साथियों का स्वागत, अभिनंदन व वंदन। फटाफट ज्वाइन करें हमारे सभी साथी और इस क्लास को कमेंट्स करते हैं तेजी से। Milan Yadav very good evening. Umesh Chandra ji good evening. सभी साथी फटाफट ज्वाइन करते जाएं। कभी-कभी आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलता है तो टाइम से आप अपने बैच में जाकर के देख सकते हैं, तो वहां ज्वाइन का ऑप्शन मिल जाता है। एक बार सभी प्यारे साथी बता दें, are you getting my voice? क्या आपको मेरी वॉइस मिल पा रही है? बताएंगे। जो भी साथी ज्वाइन कर चुके हैं वो अजय जी हैं और शालिनी श्रीवास्तव हैं, प्रवीण कुमार हैं। तो चलिए फिर हो जाइए आज के प्रैक्टिस के लिए तैयार। और पिछले जो दो दिन की क्लासेस थी वो आपकी यूट्यूब पर दी गई हैं, लिंक आपका अनाउंसमेंट ऑप्शन में दिया रहता है, वहां से भी आप क्लास को देख सकते हैं। साथ ही साथ आज क्लास कमेंट्स करने से पहले याद रखना है आपको ये बात कि आज का हमारा जो टारगेट है वो थोड़ा सा ज्यादा है, थोड़ा सा वृद्धि की गई है टारगेट में, और आज का हमारा टारगेट है थर्टी। यदि आज के सेट में आप थर्टी क्वेश्चन करते हैं तो आप समझे जाएंगे क्वालिफाइड। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के सेशन को करते हैं शुरू। Let's commence. Question number one, पहले डायरेक्शन को पढ़ेंगे कि डायरेक्शन में क्या कहा जा रहा है। One two five, choose the word which is nearest in the meaning to the given word. Accrue synonym बताना है। To keep hold of, to overcome, to obtain secretly, to accumulate. Accrue का जो सामान्य मीनिंग होता है वो होता है वृद्धि करना, किसी भी चीज में बढ़ोतरी करना अक्रू कहलाता है, वृद्धि होना। अब यहां पर सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? Accumulate. Option D is the right answer. चलिए फटाफट रिप्लाई करते चलेंगे। क्वेश्चन नंबर, यहां पर आपका सही आंसर क्या होगा? डी हो जाएगा, अक्यूमुलेट। लीजिए acme, the top, highest point, the culmination, zenith. वैसे तो आप एक्मे का मीनिंग जानते हैं, एक्मे का मीनिंग आप सभी जानते हैं क्या होता है, चोटी, राइट। अब जैसे ही आपको पता चला तो टॉप नहीं लगाओगे, कल्मिनेशन भी नहीं लगाओगे, क्योंकि आपके सामने दिया है जेनिथ। करेक्ट आंसर क्या होगा जी? Zenith. The correct answer is D. Question number two में आपका जो सही आंसर होगा वो जेनिथ होगा। अगर जेनिथ ना दिया हो, यहां पर देखिए जो अल्टरनेटिव्स दिए गए हैं वो बहुत ही शानदार है। कीर्ति शुक्ला जी, आज यूट्यूब की क्लास में आप नहीं थी, जरूर देख लीजिएगा। जो भी साथी यूट्यूब की क्लास नहीं किए हैं, आप सभी प्यारे साथियों से एक रिक्वेस्ट है हमारा कि आप कमेंट करके अपना स्कोर जरूर बताया करो और कुछ फीडबैक दिया करो यदि आपको क्लास अच्छी लगती है, है ना। यहाँ देखो एप्लीकेशन में आपको कोई प्रॉब्लम है, कोई बात है, बाद में आप कमेंट नहीं कर सकते हो, लेकिन यूट्यूब में आज़ादी है। कीर्ति जी वैसे मोस्टली कमेंट करते हैं और सभी को करना चाहिए। Anita ji good evening, Anekpal ji. <clears throat> Next question, acquiescence, to rest satisfied, not making any opposition to a situation, to disagree, quiet submission. आज लेट आ रहा है नोटिफिकेशन, अभी मिल रहा है कुछ लोगों को, मैं देख पा रहा हूं। यहां पर प्यारे साथियों जो एक्वेंस का मतलब होता है मौन स्वीकृति। अब आप क्वेश्चन देखकर समझने की कोशिश करो, एक्वेंस का मतलब है मौन स्वीकृति।
तो निश्चित तौर पर आपका सही आंसर क्या बनेगा? क्वाइट सबमिशन। डी आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा, quiet submission. Very good Manju ji, D होगा, ये डी लगा रही हैं, बहुत अच्छे। Shalini ji, Kirti ji and others. Accurate, बड़े ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन क्या है। एक्यूरेट, अप्रहेंड, शंका करना, guess, improve, exact. Accurate means एकदम सही, यानी कि ऑप्शन होगा exact. The right answer is D, exact आपका आंसर बनेगा D. Pratima Sehgal very good. Neha Khanna ji good evening. Next question, अब देखिए क्वेश्चन घूम घूम के आ रहे हैं, आइए देखें। अब आप देखेंगे कि हाँ, आपको लगेगा कि यस मुझे ये आ रहा है। Accumulate, overcome, spread, collect, disperse. तो एक्यूमुलेट मीन्स होता है संचय करना, कलेक्ट हो जाएगा। अच्छा, डिस्पर्स मतलब क्या होता है? डिस्पर्स मतलब होता है तितिर बितिर करना, राइट। तो करेक्ट आंसर फाइव नंबर में क्या होगा? सी। कुछ लोग आज लेट ज्वाइन कर पाए हैं, कोई बात नहीं है, कभी-कभी नोटिफिकेशन ही आपको लेट मिलता है, है ना। तो आप एप्लीकेशन ओपन कर लिया करिए, अपना बैच ओपन कर लिया करिए, वहां टाइम से क्लास आ जाती है। स्कैटर, यस वेरी गुड। आइए चलते हैं अपोजिट वर्ड्स की ओर। Choose the opposite word. Scurry, to hurry और hasten, to tremble, to be ashamed, to languid. Scurry means होता है जल्दबाजी करना। अब अपोजिट क्या होगा? टू लैंग्विड, देरी करना, थके हुए चलना, option D. Network issues, yes, हाँ नेटवर्क इश्यूज ही हैं और क्या है। Next, enigmatic, displeasant, simple, short sighted, learned. Enigmatic का जनरल मीनिंग होता है पहेलीपूर्ण, और पहेली कैसी होती है? कठिन होती है, यस। तो अब बताइए कि अपोजिट क्या होगा? सिंपल हो जाएगा। आपका करेक्ट ऑप्शन क्या बन जाएगा? सिंपल हो जाएगा, बी। सेवन में जो लोग सी लगा रहे हैं वो गलत हो जाएंगे और बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अजय जी राइट हैं, शालिनी जी भी राइट हैं, प्रतिमा जी राइट हैं, पूनम पाठक भी सही हैं, सभी साथी I hope कि ज्वाइन कर चुके हैं और बिना किसी का नाम लिए मैं आपको बता देता हूं कि एक तारीख काफी नजदीक है और जिन लोगों का थर्ड इंस्टॉलमेंट डिपॉजिट होना है वो टाइम से पहले ही डिपॉजिट कर दीजिएगा। जो इंतजार मत करिएगा कि कोई काउंसलर फोन करेगी या बताएगी कि आपकी ड्यू डेट हो चुकी है, है ना, या आप खुद से रिस्पॉन्सिबिलिटी का अपने ध्यान रखेंगे। और साथ ही साथ में किसी भी बैच को आप लेना चाहते हैं तो इंस्टॉलमेंट से कोई लेना देना नहीं, लेकिन कोई भी बैच लेना है तो 31 तारीख और 1 तारीख को 50% ऑफ रहेगा न्यू ईयर के ओकेजन में, तो उसका आप और आपके फ्रेंड्स एडवांटेज ले सकते हैं। Sporadic, epidemic, stagnant, spontaneous, regular. बड़े ही ध्यान से रिप्लाई करेंगे, बड़े ही ध्यान से रिप्लाई करेंगे। और क्वेश्चन नंबर 8 में याद रखना है कि स्पोरेडिक का मतलब होता है अनियमित। क्या होता है? अनियमित। अब तो आप समझ ही गए है ना, पक्का समझ गए कि भाई इसका अपोजिट लगाना है तो रेगुलर लगा दे, ऑप्शन डी। बहुत अच्छा आंसर कर रहे हैं प्रवीण जी, प्रतिमा जी, मंजू जी, नेहा खन्ना जी एंड अदर्स। लीजिए क्वेश्चन नंबर 9 बहुत ही जोरदार है और आपके आंसर्स भी वैसे ही आने चाहिए। Ascetic, germ free, artistic, gloomy, worldly. तेजी से आंसर करेंगे। एसेटिक मीन्स तपस्वी, बहुत ही ध्यान से आंसर करना। जो तपस्वी होता है उसका उल्टा सांसारिक हो जाएगा, worldly. The correct answer is D, worldly. Next question number 10, repugnant, plain, brutal, agreeable, pungent. भाई रिपग्नेंट का मतलब क्या होता है? अरुचिपूर्ण, जिसे बहुत बेहद नापसंद है ना। अब भाई बेहद नापसंद का अपोजिट एग्रीएबल हो जाएगा, है ना, जिस, जिससे आप एग्री करते हो तो ये पॉजिटिव वर्ड हो जाएगा, नेगेटिव का अपोजिट पॉजिटिव ही होगा। Correct answer is C. Pungent तीखा होता है, ये नहीं होगा, डी नहीं होगा। पूनम जी का आंसर राइट है। नेक्स्ट, तीक्ष्ण होता है पंजेंट, ईडियम और फ्रेज।
A swan song, melodious song, disharmonious display, utterance, statement, uh, sorry, utterance or statement made just before death or retirement, concocted tale. मैं आपको पूरा टाइम दूंगा, 10 टू 20 सेकेंड्स, आप आराम से इत्मीनान से आंसर करिए सभी लोग। 11 नंबर में हमारे प्यारे साथी यदि सी आंसर लगा रहे हैं तो वो एकदम करेक्ट हैं और स्क्रीन पर मैं देख पा रहा हूं कि मेजॉरिटी हमारी सी के साथ जा रही है। वेल डन, बहुत अच्छा आंसर कर रहे हैं आप लोग, जितने भी साथी सी आंसर में लगा रहे हैं, बहुत अच्छा, वेल डन। लीजिए क्वेश्चन है idiom a white, a white elephant. Options precious thing, uncommon event, unprofitable possession, a rare phenomenon. हम लोग जब इंटरमीडिएट में पढ़ते थे तब भी ये ईडियम मिलता था, तो वहां पर लिखा रहता था कि a beautiful wife to a middle class man is just like a white elephant. A white elephant का मतलब होता है कि बहुत ज्यादा खर्चीली और फायदे की कम, यानी कि ऐसी कोई पोजीशन, अधिकार की वस्तु जिससे लाभ ना हो, नुकसान ही नुकसान हो। और उसमें एग्जाम्पल दिया रहता था ब्यूटीफुल वाइफ का, तो कुछ लोगों को बुरा भी लग सकता है, लेकिन ये आंसर आपका सी करेक्ट है। और हमारी शैलजा सिंह जी काफी लेट आई हैं लेकिन सही आंसर कर रही हैं। शैलजा जी वेरी गुड। और प्रवीण जी आपका आंसर गलत हो गया है, याद कर लीजिए। अ वाइट एलिफेंट कहते हैं ऐसी वस्तु, ऐसी चीज फायदा कम नुकसान ज्यादा करे। जैसे कि अ ब्यूटीफुल वाइफ, एक सुंदर पत्नी हो और मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास आदमी के लिए तो बड़ी मतलब एक अ वाइट एलिफेंट होती है, बार बार ब्यूटी पार्लर ले जाओ, ये करो वो करो, है ना, तो बड़ा दिक्कत होता है। सुंदर लोगों को और सुंदर रहने के लिए तैयार होना पड़ता है। तो ये सी आंसर करेक्ट होगा। Next, knit one's, knit one's brow, to disappoint somebody, to frown, to have a headache, to express discontentment. तेजी से आंसर करें। हाँ जी, ब्यूटी वाला तेजी से आंसर करिएगा। 13 नंबर में निट वंस ब्रो का मतलब है तेवरी चढ़ाना, गुस्सा दिखाना। To frown is the right answer B. 13 number में आपका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा।
हाँ, ज्यादातर लोग गलत आंसर दे रहे हैं। Next question number 14, to plough the sands. ये क्वेश्चन मैंने आपको यूट्यूब में एक बार कराया है, देखिए ध्यान से। To be extremely accomplished, to be resourceful, to be dejected, to busy oneself in an unprofitable pre-, pre-, unprofitable, यहाँ पर प्रीपोजिशन नहीं होना चाहिए था, पोजीशन होना चाहिए या ऑक्यूपेशन होना चाहिए। यहाँ मतलब ऐसा वर्ड आएगा जिसका मीनिंग कार्य होगा, ठीक है, अनप्रॉफिटेबल टास्क कह लो। तो निश्चित तौर पर आंसर डी होगा कि, कि अपने आप को अलाभकारी कार्य में बिजी रखना। डी आंसर करेक्ट है, बहुत अच्छे। To rip up old sores, sore का समान मीनिंग तो घाव होता है। To rip up the old sores, to destroy something, to act cruelly, to reopen a quarrel, to inflict pain on others. Inflict pain नहीं होगा, क्या होगा? To rip up old sores का मतलब होता है पुराने झगड़े को जन्म देना, फिर से खोलना, to reopen a quarrel, option C. बहुत समय पहले दुश्मनी थी, उसको दोबारा से एक्टिव करना, है ना, काफी समय मामला शांत चल रहा था। Correct answer is C. Next देखते हैं क्वेश्चन नेक्स्ट क्या कहने जा रहा है। Fill in the blanks with appropriate word. ये एकदम नए प्रकार के क्वेश्चंस आप पाएँगे। देखो इस सीरीज का उद्देश्य है कि आपको कुछ सिखाना, और जैसे जैसे क्वेश्चंस TGT में पूछे गए हैं वो सारे पैटर्न के क्वेश्चन अब आपके सामने एक एक करके आ रहे हैं। A peasant lives in cottage, stable, cell, hole. तेजी से आंसर करिए और आज का स्कोर 30 है, निश्चित तौर पर आप पाएँगे भी। Cottage is the right answer. एक जो पीजेंट होता है किसान, वो कॉटेज में ही रहता है और ये आंसर सभी का सही आ रहा है। Thank you, well done, super. A lion, sorry, a tiger lives in a, एक जो टाइगर होता है वो कहाँ रहता है? Lair, hole, stable, cell. 17 में आंसर करेंगे और सभी लोगों को रिप्लाई करना है, जितने भी लोग क्लास देख रहे हैं, हाँ वो सभी लोग रिप्लाई करेंगे। बहुत अच्छा Poonam ji, Neha Khanna ji well done, Praveen ji, Kirti ji, लेयर मतलब मांद होता है। A is the right answer. Tiger कहाँ रहता है? लेयर में ही रहता है। सौरभ श्रीवास्तव गुड। लीजिए रिप्लाई करिए। अब पिजन लिव्स इन आ, एक पिजन कहाँ रहता है? Lair, dovecote, pens, den. 18 number में याद रखिएगा जो पिजन होता है वो डवकोट में रहता है, ऑप्शन बी। 18 नंबर में आप लोगों के आंसर्स थोड़ा सा स्लो आ रहे हैं, स्पीड बढ़ाइए। बहुत अच्छा, सी आंसर कौन लगा रहा है? बी आंसर होगा। अजय का आंसर शायद गलत आया, पूनम का भी गलत है। प्यारे साथियों यहाँ पर 18 में डव कोट आंसर होगा B. A monk lives in a, एक जो मॉन्क होता है वो कहाँ रहता है? मॉन्स्ट्री, होल, स्टेबल, को। एक संन्यासी कहाँ रहता है? वो मॉन्स्ट्री में रहता है, मठ में रहता है, ऑप्शन ए। 19 में ए आंसर करेक्ट। शाबाश अनीता त्यागी जी, बहुत अच्छा आंसर कर रहे हैं आप। और हमारे बीच में प्रतिमा जी हैं, सौरभ जी हैं, सभी के आंसर करेक्ट आ रहे हैं, बहुत अच्छे, well done. A horse lives in a, एक हॉर्स कहाँ रहता है? Sty, stable, hold, pen. 20 number में हॉर्स एक जहाँ रहता है उसे स्टेबल कहते हैं। Correct answer is B, stable में रहता है हॉर्स। तो हम लोगों ने 50% का अपना सफर कर लिया है और आप लोगों का स्कोर भी अच्छा जा रहा है। आपको यहाँ पर मैं एक चीज ये जरूर बताना चाहूँगा कि हमारा जो ये प्रैक्टिस सेशन है लैंग्वेज का, इसमें grammar और Vocab यानी कि लैंग्वेज सेक्शन से जिस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं लास्ट ट्वेंटी ईयर्स में, वो सभी टाइप के क्वेश्चन मैं आपके सामने लाने वाला हूं वन बाय वन। हमारी ये प्रैक्टिस यूं तो जनवरी तक चलनी है, लास्ट जनवरी तक, बट अगर आप लोगों का फीडबैक मिलेगा, जिस दिन मैं मांगूंगा आप लोग फीडबैक देंगे कि हाँ सर हम इंटरेस्टेड हैं, तो इसे हम नेक्स्ट थ्री मंथ के लिए और एक्सटेंड कर देंगे, यानी कि फेब, मार्च और अप्रैल के लिए, याद रखिएगा। लेकिन ये बैच तो थ्री मंथ चलेगा, लेकिन उसकी जो वैलिडिटी है इस बार वन ईयर कर देंगे, ताकि आप उन क्लासेस को वन ईयर तक देख पाओ, ठीक रहेगा।
<laughs> टिल एग्जाम एक्सटेंड। चलिए भाई, आप चाहेंगे तो वो भी हो जाएगा, अगर हम और आप चाहेंगे तो वो भी पॉसिबल हो जाएगा। थ्री थ्री मंथ एक्सटेंड करते रहेंगे तो एग्जाम तो आ ही जाएगा, है ना। क्योंकि इस बार आप थ्री मंथ जैसे ही आपका पूरा होगा आप एग्जिट हो जाएंगे, वीडियो दोबारा नहीं देख सकते हैं। जो यूट्यूब की पब्लिक क्लासेज हैं वो तो आप मल्टीपल टाइम देख सकते हो, लेकिन इसको आप नहीं देख पाएंगे, है ना। ठीक है, यदि आप चाहोगे तो चलता रहेगा, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट आपका रिस्पॉन्स मिलना चाहिए, है ना। आइए चलते हैं हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लीजिए स्पेलिंग टेस्ट, और आज का स्पेलिंग आपका एक भी गलत नहीं होना चाहिए, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, स्पॉट द करेक्ट स्पेलिंग। चलिए ओके शालिनी जी, तेजी से रिप्लाई करिएगा। हमारे सभी प्यारे साथी तेजी से आंसर करेंगे। Appearance, A double P E A R A N C, the correct option is A, appearance. A is the right answer. शाबाश, well done. Spot the correct spelling, spelling बताइए कौन सा सही है। मैं वर्ड को पढ़ूंगा नहीं, वो बाद में पढ़ेंगे, पहले आप बताएं। वंदना विश्वास जी लेट हैं आप, लेकिन अच्छा आंसर कर रही हैं, वेरी गुड। चलिए रिप्लाई करेंगे। Achievement, achievement, A C A C H I E V E M E N T, A is the right answer. Next, spot the correct spelling. 23, सभी साथी रिप्लाई करें। Apology, A P O L O G Y, 23 में भी ए आंसर करेक्ट है और हमारे कुछ स्टूडेंट्स कंफ्यूज होकर के सी लगा दिए हैं, डबल पी मान लिए हैं। प्यारे साथियों सी नहीं होगा, शालिनी जी का आंसर करेक्ट आ रहा है।
बहुत अच्छा आंसर कर रहे हैं Ajay ji, very good. Next question 24 की ओर चलें। स्पॉट द करेक्ट स्पेलिंग, तेजी से आंसर करिए, तेजी से सोचिए, सही रिप्लाई करिए और सबसे पहले, क्योंकि जब सबका सही आएगा तो फिर टाइम के अकॉर्डिंग डिसाइड करेंगे कि हु इज द टॉपर। 24, जैसे कि आप ऑनलाइन टेस्ट में देखते हो, आपने दोनों लोगों ने बराबर क्वेश्चन सही किए, लेकिन जिसने टाइम कम लिया उसकी रैंकिंग ऊपर होती है। 24 में आंसर करिएगा प्यारे साथियों। Abridgement, A B R I D G M E N T, abridgement का मतलब होता है संक्षिप्तीकरण। क्या मतलब होता है? जैसे आप संक्षिप्त लिखते हो, संक्षिप्त करने की क्रिया को हम संक्षिप्तीकरण कहते हैं। अब्रिजमेंट, संक्षिप्तीकरण, यानी कि अब्रिज से बना abridge. D is the right answer. और मैं स्क्रीन पर देख पा रहा हूं ऑल आर करेक्ट, चाहे शालिनी जी की बात करें, कीर्ति जी की बात करें, मंजूपुरा जी की बात करें, सभी लोग सही आंसर दे रहे हैं। Next, spot the correct spelling, तेजी से रिप्लाई करेंगे। जब आप तेजी से आंसर करोगे तभी गलत और सही और प्रेशर का पता चलेगा। आप बहुत टाइम मत लीजिए, फटाफट आंसर करिए। A double F E C T I O N A T L Y, क्या बी आंसर के साथ आप जा रहे हैं? B is the right answer. Affectionately, स्नेहपूर्वक। देखिए वंदना जी ने गलत आंसर दिया है, कई लोग रॉन्ग आंसर दे रहे हैं, प्रवीण भैया भी गलत हैं, पूनम राइट हैं, and the right answer also Mrs Milan Yadav and Saurabh Manjupura. तो देखो इतना सिंपल था तब भी कई लोगों के एक या दो गलत हुए, है ना। स्पेलिंग का काम ही यही है। आज मैं थोड़ा सा स्पॉटिंग एरर के क्वेश्चन लंबे लंबे ज्यादा लेके आया हूं, मतलब टाइट है मामला, थोड़ा ध्यान से देखना। School offers many opportunities of meeting helpful people, reading useful books and obtain Information about a variety of public careers. तेजी से आंसर करिए क्योंकि मैं केवल 10 सेकंड्स दूंगा, फिर आप मत कहना कि हम तो आंसर कर नहीं पाए। It's your time. 26। प्यारे साथियों, यहां पर ऑप्शन बनेगा सी, ऑब्टेन नहीं ऑब्टेनिंग होगा। जैसे आप देख पा रहे हो इधर लिखा हुआ है रीडिंग, वो आपकी आईएनजी ऐसे यहाँ एंड से एक जैसी फॉर्म जुड़ती है, ऑब्टेनिंग हो जाएगा option B, C, C option correct होगा। Luckily the prisoner agreed to accompany the stranger and they slow made their way to the bottom of the cliff. प्यारे साथियों, यहां पर आपको A B C D question number 27 में रिप्लाई करना है। The correct answer is C. जैसे लिखा है मेड और मेड के बाद बेयर इन्फिनेटिव आता है तो ये टू नहीं आएगा, टू नहीं आता मेड के बाद, हमेशा ध्यान रखो। They slowly made their way down the bottom of the cliff. यहां मेड एक पॉजिटिव वर्ब है, डाउन पर्याप्त है, टू का यूज नहीं करेंगे, बस इतना याद करो, इसको ऐसे याद करो कि टू नहीं आएगा, केवल डाउन आएगा। सी। काफी अच्छे आंसर्स आप लोग कर रहे हैं। लीजिए क्वेश्चन नंबर 29, 28 कहाँ गया भाई, अरे यार आ जाओ। You are not paid to criticise, all you need to do is to carry out. तेजी से आंसर करेंगे। 28। प्यारे साथियों, यहां पर नीड एक मॉडल वर्ब है और नीड के बाद जब मॉडल के रूप में आता है तो हम टू का यूज नहीं करते हैं और टू को रिमूव करेंगे, ऑप्शन लगाएंगे B. My father drew an attention of our neighbor to the importance of developing good neighboring relations. My father drew an attention of our neighbor to the importance of developing good neighborly relations. यहाँ पर आप इसको करेक्ट करके भी बताइए कि गलती कहाँ है। 29 में मैं आपको सफिशिएंट टाइम दूंगा। You have sufficient time to reply. चलो 30 सेकंड्स दे रहा हूं 29 में। अजय जी आंसर बताइए कि गड़बड़ी क्या है। खन्ना जी आप भी।
The correct answer बताएँगे, A is the right answer. यहाँ पर एन अटेंशन नहीं होगा, द अटेंशन ऑफ होगा, क्योंकि ऑफ लगा है तो नाउन के पूर्व द लगेगा। करेक्ट आंसर इज ए। कुछ लोगों ने तो डी में निकल लिया, कीर्ति जी कह रही हैं हम तो डी की तरफ जा रहे हैं। हाँ, और भाई पिछले पूरे वर्ष में हमारे यूट्यूब में सबसे ज्यादा कमेंट जिसने किए हैं, सबसे ज्यादा, वैसे तो कई लोगों ने किए हैं, उनका नाम है कीर्ति शुक्ला। तो कीर्ति शुक्ला को हम student of the year announce करते हैं। इनके लिए एक बार फूल पत्ती सभी साथी भेजें और आज स्टेटस में भी लगा दिया जाएगा। ये अपने ewas का नंबर सब लोग सेव रखा करें। A is the right answer. Next question की ओर चलते हैं। The visiting minister was told that one of the boys' result was commendable. Thank you all. Question number 30. Come on. प्यारे साथियों, जितने भी हमारे साथी हैं, देखो एक बात ध्यान रखो, ये लैंग्वेज की, ये grammar की, ये Word Power की प्रैक्टिस करता वही जिसमें कुछ दम होती है। जिसको बिल्कुल नहीं आता वो तो कभी नहीं करेगा। आप में कुछ दम है पक्का जान लो। C is the right answer. Milan ji very good answer. प्यारे साथियों, यहाँ पर बॉयज गलत दिया है, सही क्या होगा? हम बॉयज के बाद में एपोस्ट्रोफी लिखाएं, लिखेंगे, क्योंकि आपको याद है कि जिस नाउन का प्लूरल एस लगा के बनता है उसमें केवल एपोस्ट्रोफी लगाकर पजेसिव केस बनाते हैं। तो जब वन ऑफ है, पक्की बात हो गई ना कि जब वन ऑफ लिखा है तो वन ऑफ के बाद those plural है, तो दोज के बाद प्लूरल नाउन यानी दो बॉयज आएगा। तो इस तरीके से हम लिखेंगे और आपका ऑप्शन बनेगा सी 30 नंबर में। काफी अच्छा आप लोगों ने रेस्पॉन्स किया है, वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Fill in the blanks with most appropriate preposition. और इस समय प्रेपोजिशन की धांसू सीरीज चल रही है। I challenged him a game of chess. लीजिए, फॉर, टू, अगेंस्ट, अबाउट। बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं, समझ लो एकदम दिल को छूने वाले। I challenged him to a game of chess. Correct answer is B. 31 में बी आंसर होगा, अगेंस्ट नहीं होता है ना फॉर होता है। वंदना विश्वास जी थोड़ा और मेहनत करते रहो, एक दिन अच्छा लेवल आ जाएगा, क्योंकि जो आज सही आंसर दे रहे हैं एक दिन वो भी गलत दे रहे थे। प्यारे साथियों, यदि यहाँ पर फॉर होता, मैं आपको अजय जी ये चीज समझाता हूं, उसको समझिएगा ध्यान से। यदि यहाँ पर आंसर फोर होता, फॉर, तो ये क्वेश्चन आता ही नहीं परीक्षा में। आई चैलेंज्ड हिम, भाई हिंदी निकालो ना, मैंने उसे चेस यानी शतरंज के खेल के लिए चुनौती दी। हिंदी में निकल रहा है के लिए, आपको आज समझाता हूं, ये बात समझ में आएगी तो जिंदगी समझ जाएगी। हिंदी में निकल रहा है के लिए और फॉर मीन्स होता है के लिए। अगर यही इसका अर्थ है और यही सही है तो ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम में 90% नहीं आएगा। हमेशा ध्यान रखा करो, हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों के साथ बड़ा धोखा होता है। अगर आप हर चीज का अर्थ निकाल के सही करोगे तो गलत होना तय है। वही चीज एग्जाम में आती है जो कंफ्यूजिंग होती है। अगर हिंदी में देखो के लिए निकल रहा है तो फॉर तो नहीं होगा। बोलो सियावर रामचंद्र की जय। करेक्ट ऑप्शन लगाओ बी। नेक्स्ट, समझ में आया? Did you understand? Next, I saw my friend leaning a lamp post with a cigarette between his lips. बड़े ही गजब का क्वेश्चन है, देखो। ओवर, अपॉन, अगेंस्ट, ऑन। आज इसका एकदम सही आंसर आपको पता चलेगा। I saw my friend, मैंने अपने मित्र को देखा। लीनिंग के बाद अगेंस्ट आता है, बिल्कुल कंफ्यूज मत होना। जब आप झुकते हो ना, कहीं को भी झुको, लेकिन कोई सिंबल हो, चाहे वो वॉल हो, सीढ़ी हो, तो अगेंस्ट का यूज करते हैं, lean against. He is in the habit of finding faults others work. जरूर आपने इसको पढ़ा है, finding fault with others work, दूसरे के काम में गलती खोजना, option B 33। Next 34, the college term will end a month, in a month, with a month, after a month, after about. यहां पर एलिमिनेशन मेथड लगा दो, आफ्टर अबाउट अ मंथ और आफ्टर मंथ। थोड़ा समझने की जरूरत है कि ये दोनों नहीं होंगे।
अब इन और विद में से एक आएगा, राइट। तो भाई हम कहना चाहते हैं कि जब समय दिया होता है तो या तो हम इन लगाते हैं या विद इन लगाते हैं, तो correct answer is A, in हो जाएगा। देखें थोड़ा स्क्रीन पर, वेरी गुड, बहुत अच्छा आंसर दे रहे हो आप लोग, शाबाश। They wanted advice how they could procure funds for their new business. प्यारे साथियों, प्रिक्योर, प्रिक्योर मीन्स होता है हासिल करना या प्राप्त करना, और वो एडवाइस चाहते हैं अबाउट, टू, फॉर, ऑन। ये लास्ट बट नॉट लीस्ट 35। बहुत अच्छा आंसर कर रहे हैं अजय जी। ऑन होगा, मुद्दे की बात करें तो ऑन लगाते हैं। नेहा जी मैंने ऑलरेडी पढ़ाया है ये बात। They wanted advice on how they could procure funds for their new business. To नहीं होगा। एडवाइस चाहते हैं किस मुद्दे पर? देखो एडवाइस के लिए दो जो मुद्दा हो तो या तो ऑन लगता है या ओवर, हमेशा ध्यान रखिएगा। ऑप्शन आपका करेक्ट होगा डी। कॉन्सेप्ट याद रखेंगे, ऑन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे और ये हमारा जो सेगमेंट होगा वो होगा वन वर्ड सब्सटीट्यूशन। बहुत ही शानदार वन वर्ड सब्सटीट्यूशन है ये आपके, मैं आपको यकीन के साथ कह रहा हूँ कि आपके रियल एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से बाहर नहीं जाएगा, बस पूरी सीरीज आप तैयार कर लो। पीपल एट अ लेक्चर और concert, congregation, audience, mob, spectators. People, लोग जो किसी लेक्चर में या कंसर्ट यानी कि संगीत सभा में होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? कांग्रेगेशन जमावड़ा, ऑडियंस श्रोता, मॉब गुस्साई हुई भीड़, स्पेक्टेटर्स दर्शक। तो भाई उनको ऑडियंस बोलते हैं जो किसी लेक्चर को सुनने आते हैं। The correct answer is B. ये क्वेश्चन कम से कम 4 बार आया है, इसको हम इग्नोर नहीं कर सकते हैं। A person's first speech, preface, maiden, opener, extempore. प्यारे साथियों, प्रीफेस मीन्स होता है प्रस्तावना, मेडन मीन्स होता है कुमारी लड़की, ओपनर मीन्स खोलने वाला, एक्सटेम्पर मीन्स बिना तैयारी का भाषण। लेकिन मेडन का ही दूसरा अर्थ होता है प्रथम भाषण, जिसे पहले कभी ना दिया गया हो। Option B. Very good Kirti ji, Saurabh ji.
ये क्वेश्चन आप थोड़ा कंफ्यूज होंगे लेकिन सही करना है। To come as a settler into another country, alienate, emigrate, migrate, immigrate. To come आना, एज अ सेटलर निवासी के रूप में, इनटू अनदर कंट्री किसी अन्य देश में, किसी अन्यत्र, किसी अन्य देश में आकर के बसना। एलिनिएट दूर करना, इमिग्रेट, और देखो माइग्रेट तो कहीं दूसरे स्थान पर जाना होता है, प्रवास करना, पक्षी आते हैं। देखो ये कंफ्यूजन कहाँ होता है, इमी और इमी। तो देखो ये याद रखना कि इसको कैसे याद किया जाए, ट्रिक से याद किया जाए। कम का मतलब होता है कम इन, और लैटिन में इम का मतलब होता है इन, इम मतलब इन, तो यानी कि जब भी कम आए तो इम वाला लगा देना। इमिग्रेंट, इमिग्रेनेट किसी देश में आकर बसने वाला, come in, D is the right answer. Poonam ji very good, Anita ji काफी सही आंसर दे रहे हैं हमारे सारे एस्पायरेंट्स। मुझे लग रहा है गलत देने वाले सब भाग गए क्या, सब सही आंसर दे रहे हैं, कोई गलत दे ही नहीं रहा। Very good. Next, a drawing on transparent paper, किसी ट्रांसपेरेंट पेपर में जो ड्राइंग होती है उसे क्या कहते हैं? Red print, blue print, negative, transparency. तो यहां पर 39 नंबर में आंसर करेंगे आप सभी लोग। The correct answer is, याद रखिएगा transparent is the right answer, D answer correct होगा। ना तो वो रेड प्रिंट होता है, ना ब्लू प्रिंट होता है, ना नेगेटिव होता है। <laughs> डी पूनम जी राइट है। Giving undue favour to one's own kith and kin, अपने रिश्तेदारों को अनुचित जब लाभ दिया जाता है, फेवरेटिज्म, नेपोटिज्म, करप्शन, वर्ल्डलीनेस। तेजी से आंसर करेंगे। 40 नंबर, क्वेश्चन नंबर 40। देखो ये फेवरेटिज्म तो एक बनावटी और फालतू का शब्द लिखा गया है कंफ्यूज कराने के लिए। एक्चुअल वर्ड होता है नेपोटिज्म, जिसको हिंदी में बोलते हैं भाई भतीजावाद। Thanks a lot for watching. प्यारे साथियों, इस क्लास को देखने के लिए शुक्रिया, धन्यवाद। ऐसे ही आप क्लासेस देखते रहिए। और मैं आपको ये बता देता हूं कि जो भी हमारे प्यारे साथी अभी तक प्रिंट आउट नहीं निकलवाए हैं वो बिल्कुल ना निकलाएं। जो मास्टर की है आपकी Word Power synonyms और एंटोनिम्स की, ये हम जनवरी के मंथ में 10 जनवरी के पहले आपके घर के एड्रेस में भेजने का प्लान कर रहे हैं। जो भी साथी इंटरेस्टेड होंगे उनको हम एक अकाउंट गूगल पे नंबर दे देंगे। 100 का पेमेंट आपको करना होगा, ये पोस्टल जो खर्चा है उसको मिला करके, और आपके घर में मास्टर की पहुंच जाएगी न्यू ईयर जनवरी के मंथ में। थोड़ा किताब पढ़ने का आनंद ही कुछ अलग होता है, है ना। फिर हमारी बुक होगी तो आपको और भी अच्छी लगेगी। तो जो भी साथी हैं, मैं एक अभी अनाउंस कर दूंगा कल परसों में, तो आपको गूगल पे नंबर में 100 पेमेंट करके अपना पोस्टल एड्रेस पिन के साथ भेजना होगा घर में आपके मास्टर की। और मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि यदि आप मास्टर की पूरी तैयार कर लेते हैं तो आपका सिनोनिम और एंटोनिम ये क्वेश्चन 90% मास्टर की से ही आता है, चाहे जिस एग्जाम की बात करो, चाहे वो केवीएस हो, एलटी हो, आप पिछला एलटी का पेपर उठा के देख लें, और चाहे वो TGT PGT हो। तो बस आज इतना ही, कल फिर मिलेंगे और पढ़ते रहिए, रिवीजन करते रहिए। Take care, good night.